Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे उत्तराखंड वन वन आंदोलन एवं वन्य जीवों से रिलेटेड हमारे पास 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर होंगे। ये है इस लेसन का पार्ट टू। पार्ट वन का वीडियो पहले ही अपलोड हो चुका है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क संग्रहालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है Kala Dhungi, option B Almora, option C Kashipur, option D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा दोस्तों आपका Kala Dhungi. Jim Corbett national park का जो संग्रहालय है वो है काला ढूंगी। अगला है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? 1932, 1936, 1930, 1926। सही जवाब होगा 1936। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1936 में। अगला एमसीक्यू है, किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में पाटली दून स्थित है? गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। सही जवाब होगा आपका जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब है। राष्ट्रीय जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में पाटली दून स्थित है। दोस्तों यदि आप ukpsc और UKSSSC की टेस्ट सीरीज़ देना चाहते हैं या ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमसे वेबसाइट पर भी जुड़ सकते हैं और स्क्रीन पर हमारी वेबसाइट का नेम आपको दिख रहा होगा। बाकी जो ऑल टोटल हैं लिंक्स हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अगला प्रश्न है, चमोली जनपद में स्कीइंग के लिए प्रसिद्ध बुग्याल कौन सा है? बेदनी, द्यारा, औली और इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा आपका औली। चमोली जनपद में स्कीइंग के लिए औली बुग्याल प्रसिद्ध है। अगला है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, Rajaji national park, Jim Corbett national park, Dudhwa national park. सही जवाब होगा आपका Jim Corbett national park, option number C. Bharat का जो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। दोस्तों ये कोई भी एमसीक्यू या कोई भी जो प्रश्न है वो कोई एक ना एक ज़रूर आपके एग्जाम में आएगा। अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी निम्न में से किस जनपद में स्थित है? उत्तरकाशी, पौड़ी, चमोली, चंपावत। सही जवाब होगा आपका चमोली। जो फूलों की घाटी है विश्व प्रसिद्ध, तो यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर घोषित किया है। तो सही जवाब होगा आपका चमोली में। चमोली में क्या है? फूलों की घाटी। अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध जिम कॉर्बेट उत्तराखंड के किस जनपद समूह में स्थित है? हम पढ़ेंगे। ऑप्शन ए है चमोली रुद्रप्रयाग, चंपावत पिथौरागढ़, नैनीताल उधम सिंह नगर, नैनीताल एवं पौड़ी गढ़वाल। सही जवाब होगा आपका नैनीताल एवं पौड़ी गढ़वाल। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री ने कहां पर हनुमान जी की 108 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? हरिद्वार, लखनऊ, मोरबी, लातूर। सही जवाब होगा आपका मोरबी में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हनुमान जी की 108 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है मोरबी में।
अगला है, पिरुल किस पेड़ से प्राप्त होता है? रोज ट्री, चीड़ के पेड़ से, ए और बी दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब होगा आपका चीड़ के पेड़ से। पिरुल किस पेड़ से प्राप्त होता है? वो होता है चीड़ के पेड़ से। अगला प्रश्न है, निम्न में से उत्तराखंड के किन जनपदों में राजाजी नेशनल पार्क स्थित है? पौड़ी, हरिद्वार, देहरादून, उपरोक्त सभी। सही जवाब हुआ आपका उपरोक्त सभी, देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी। अगला है, निम्न में से सही युग्म का चयन कीजिए। Gangotri national park, Binsar wild life sanctuary Almora, Sona नदी वाइल्ड life सेंचुरी। यहाँ पे डैश दिया है, ए और बी दोनों। सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, गंगोत्री नेशनल पार्क उत्तरकाशी और Binsar wild life sanctuary Almora. अगला प्रश्न है दोस्तों, मैती आंदोलन के प्रणेता कौन थे? गौरा देवी, कल्याण सिंह रावत, जगत सिंह चौधरी, सुंदरलाल बहुगुणा। तो सही जवाब होगा आपका Kalyan Singh Rawat, option number B. Maiti आंदोलन के जो प्रणेता थे वो थे कल्याण सिंह रावत। अगला प्रश्न है, निम्न युग्म में कौन सा सही सुमेलित है? Corbett national park Alaknanda, Gangotri national park Ramganga, फूलों की घाटी यमुना और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। सही जवाब होगा आपका उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी, फूलों की घाटी यमुना, गंगोत्री नेशनल पार्क रामगंगा और कॉर्बेट नेशनल पार्क अलकनंदा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका संबंध वन संबंधी चिपको आंदोलन से है? जसपाल राणा, गौरा देवी, अजीत डोभाल, विद्यादत्त नौटियाल। तो सही जवाब है आपका Gaura Devi, option number B. One संबंधी चिपको आंदोलन से जिनका संबंध है वो है गौरा देवी। अगला प्रश्न है, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्य जीव विहार कौन सा है? अस्कोट वन्य जीव विहार, सोना नदी वन्य जीव विहार, केदारनाथ वन्य जीव विहार, गोविंद वन्य जीव विहार। सही जवाब है ऑप्शन सी, केदारनाथ वन्य जीव विहार। अगला है, निम्न में से कौन सा एक जैव आरक्षित क्षेत्र है? राजाजी, कार्बेट, नंदा देवी, गोविंद। सही जवाब है नंदा देवी। नंदा देवी क्या है? एक जैव आरक्षित क्षेत्र। अगला है, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है? तेरह सौ सोलह वर्ग किलोमीटर, पाँच सौ बीस पॉइंट एटी टू वर्ग किलोमीटर, तीन हज़ार तीन सौ वर्ग किलोमीटर और एक सौ पचानवे पॉइंट पाँच वर्ग किलोमीटर। सही जवाब है पाँच सौ बीस पॉइंट एटी टू वर्ग किलोमीटर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल है। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन सर्वप्रथम किस जिले से शुरू हुआ? यहाँ पे जिले है, सॉरी, चमोली, पौड़ी, उत्तरकाशी, टिहरी। तो सही जवाब है आपका चमोली। चिपको आंदोलन सर्वप्रथम चमोली जिले से हुआ, जो कि रैणी गांव था। रैणी गांव में, चमोली में एक गांव था रैणी गांव, वहां से चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई। अगला है, निम्न में से कौन सा एक फूलों की घाटी का नाम नहीं है? शांत घाटी, फ्रैंक स्मिथ वैली, अलका, बैकुंठ। सही जवाब है आपका शांत घाटी। बाकी फूलों की घाटी का नाम है फ्रैंक स्मिथ वैली, अलका, बैकुंठ।
अगला है, निम्न में से कौन सा वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? कार्बेट पार्क, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब है आपका option number option number C, Nanda Devi biosphere reserve, ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। I hope कि आपको आज के 20 एम सी क्यूज़ कंप्लीट हो चुके होंगे और आपको इनमें से कितने एम सी क्यूज़ आते हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो बने रहेगा वीडियो के साथ, हम मिलेंगे कल इसी टाइम। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें यदि अभी तक नहीं किया, और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी न भूलें। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.